नमस्कार, News1India में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं धर्मराज सिंह। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Baghpat के दौरे पर हैं, जहां पर सीएम ने आज सिसाना गांव का दौरा किया। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोविड अस्पताल का भी निरीक्षण किया है। अपने एक दिवसीय दौरे पर Baghpat पर हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने सबसे पहले सिसाना गांव का दौरा किया, उसके बाद कोविड अस्पताल का निरीक्षण करने के लिए भी पहुंचे। Baghpat में जो विकास कार्य चल रहे हैं उन विकास कार्यों का जायजा मुख्यमंत्री ने लिया। इसके अलावा पार्टी पदाधिकारियों के साथ उनको चर्चा भी करनी है। तो Baghpat में जो केंद्र और राज्य सरकार के विकास कार्य चल रहे हैं उनका स्टेटस क्या है, इसको लेकर उन्होंने विभागीय अधिकारियों से अपडेट लिया है और अब पार्टी के पदाधिकारियों के साथ उनकी बैठक होनी है। Baghpat के दौरे पर हैं। इस दौरान मुख्यमंत्री ने जो बड़ी-बड़ी बातें कही आपको बता रहे हैं। आशा वर्कर्स का एक बार फिर से उन्होंने, अ, सराहना की है। आशा वर्कर्स ने कोरोना के काल में बेहतर काम किया है, बढ़िया काम किया है। इसके अलावा नौकरियों को लेकर उन्होंने कहा है कि नौकरियों में युवाओं को सरकारी नौकरी मिल रही है। Baghpat नाम तो था लेकिन काम नहीं था, अब Baghpat में विकास दिख रहा है। पिछले चार सालों में से बीजेपी की सरकार आई है, Baghpat में तेजी से विकास हुआ है। उत्तर प्रदेश ने कोरोना के दौरान एक मजबूत लड़ाई लड़ी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने Baghpat के दौरान जो बड़ी-बड़ी बातें कही हैं, जो बड़ी बातें उन्होंने कही है वो इस वक्त आपको बता रहे हैं। विशेष तौर पर उन्होंने हेल्थ वर्कर्स, आशा वर्कर्स की सराहना की है, उनके काम की तारीफ की है और कहा है कि कोविड के दौर में उत्तर प्रदेश ने एक बेहतर लड़ाई लड़ी है। क्योंकि वो Baghpat में थे तो उन्होंने कहा कि पिछले चार साल में Baghpat में विकास के कार्य तीव्र गति से हुए हैं। पहले Baghpat में विकास नजर नहीं आता था, लेकिन अब Baghpat में विकास दिख रहा है। तो ये दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर है जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Baghpat के सिसाना गांव पहुंचे थे। गांव में जाकर उन्होंने गांव का दौरा किया, ग्रामीणों से बातचीत की, सरकारी सुविधाओं को लेकर उन्होंने, अ, चर्चा की, गांव में क्या कुछ चीजें हैं, क्या कुछ कमियां हैं, उसको लेकर ग्रामीणों से उन्होंने बात की। और दूसरी तस्वीर है जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कोविड अस्पताल का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे थे। कोविड अस्पताल का उन्होंने निरीक्षण किया और जो संभावित थर्ड वेव है उसको लेकर तमाम तैयारियों का उन्होंने जायजा लिया है। ये दो तस्वीरें हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के Baghpat दौरे की। पहली तस्वीर जब वो सिसाना गांव का दौरा करने पहुंचे थे, दूसरी तस्वीर जब वो कोविड अस्पताल का निरीक्षण करने के लिए पहुंचे थे।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Baghpat के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने विकास कार्यों का जायजा लिया, अधिकारियों से फीडबैक लिया है। और चलिए आपको सुनवाते हैं इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने क्या कुछ कहा है।
आज जनपद है और जनपद के रूप में Baghpat ने वास्तव में वह स्थान हासिल किया है। पिछले चार से सात वर्ष के दौरान कि इंद्रप्रस्थ इसके सामने मात खा रहा है। यानी कभी इंद्रप्रस्थ को लेकर के महाभारत हुआ था, लेकिन आज Baghpat ने पिछले चार वर्ष के दौरान जितनी विकास की योजनाएं केंद्र और प्रदेश सरकार की यहां पर आई हैं वो अद्भुत है। जनप्रतिनिधियों का ये प्रयास सार्थक दिशा में गया है और मैं इसके लिए उनका अभिनंदन करता हूं। Baghpat के अपने सभी वासियों को मैं इस बात के लिए भी धन्यवाद दूंगा कि यहाँ का नौजवान आज सरकारी नौकरियों में अपना अच्छा स्थान बना रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर जब पुलिस भर्ती निकली थी, अलग-अलग फेज में पुलिस की भर्ती हो रही थी, तो मैं देख रहा था कि Baghpat के विभिन्न गांवों के नौजवान जो पहले सड़कों पर प्रैक्टिस तो करते थे लेकिन कभी उनकी भर्ती नहीं हो पाती थी, लेकिन एक लाख सैंतीस हजार से अधिक पुलिस की भर्ती हम लोगों ने की, उसमें पुरुषों में भी और महिलाओं में भी। मुझे लगता है कमोबेश Baghpat के हर गांव का नौजवान भर्ती हो।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Baghpat के दौरे पर हैं। वहीं दिल्ली में अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश बीजेपी सांसदों की बैठक का आज दूसरा दिन है। आज की अगर बैठक की बात करें तो दिल्ली में अवध और पूर्वांचल क्षेत्र के सभी सांसदों के साथ भारतीय जनता पार्टी के आला नेता शामिल होंगे। इस बैठक में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अलावा राधा मोहन सिंह जो बीजेपी के प्रदेश प्रभारी हैं इस बैठक में मौजूद रहेंगे। कल भी यह बैठक हुई थी दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब में, रात को आठ बजे बैठक शुरू हुई थी और इस बैठक में विशेष तौर पर कल पश्चिम क्षेत्र के कानपुर क्षेत्र के सांसद मौजूद थे। दो हज़ार बाईस के चुनाव को लेकर दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के सांसद मंथन कर रहे हैं। बुधवार को उनतालीस सांसद इस बैठक में शामिल हुए थे और आज की बैठक की अगर बात करें तो चौवालीस सांसद इस बैठक में शामिल होंगे। दो दिनों तक दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के सभी सांसद के साथ भारतीय जनता पार्टी के आला नेता मंथन कर रहे हैं। सांसदों से रायशुमारी की जा रही है।
और चलिए आपको बताते हैं इस बैठक में कौन-कौन शामिल हो रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इस बैठक में शामिल होंगे, सूबे के मुखिया हैं और इनके साथ-साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी कल भी थी और आज भी उनकी मौजूदगी रहेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बीजेपी के प्रदेश प्रभारी हैं राधा मोहन सिंह। राधा मोहन सिंह इस बैठक में शामिल होंगे। कल भी ये बैठक मौजूद थे और आज की बैठक में भी ये मौजूद रहेंगे। स्वतंत्र देव सिंह बीजेपी उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष इस बैठक में शामिल होंगे, क्योंकि संगठन के मुखिया हैं और संगठन ही चुनाव में जाती है और सरकार बनाने में मदद करती है। सुनील बंसल संगठन महामंत्री उत्तर प्रदेश के। सुनील बंसल की भूमिका भी लगातार उत्तर प्रदेश में रही है। भारतीय जनता पार्टी में की जीत में एक बड़ा दारोमदार इनका माना जाता है, तो सुनील बंसल की मौजूदगी भी आज की इस बैठक में रहेगी। इसके अलावा जो बाकी के सांसद हैं विशेष तौर पर वो सांसद भी इसमें मौजूद रहेंगे। 22 की तैयारियों के लिए बीजेपी जुटी हुई है। हर सीट के लिए प्रभारी नियुक्त करने की प्लानिंग भारतीय जनता पार्टी कर रही है। आज तक जो सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत नहीं पाई है उन सीटों पर फोकस किया जाएगा। उपचुनाव में बीजेपी दो सीटों पर हार गई थी और अब बीजेपी सभी सीटों के लिए अलग-अलग से रणनीति बनाएगी। इसके लिए बाकायदा जो एमएलसी हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, निगम है, बोर्ड आयोग के अध्यक्ष हैं, उनको भी जिम्मेदारी दी जाएगी। सांसदों की जिम्मेदारी होगी, निगम बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं उनको भी जिम्मेदारी दी जाएगी। प्रभारियों ने इसके लिए प्लान 84 पर काम करना शुरू कर दिया है। प्रभारी तीन सदस्यीय कमेटी को अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे और उसके बाद आगे इन तमाम चीजों को एग्जीक्यूट किया जाएगा। तो सबसे बड़ी बात कि हर सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी प्रभारी नियुक्त करने जा रही है और सबसे बड़ी बात कि फोकस इस मुद्दे पर होगा कि जो सीटें बीजेपी ने कभी नहीं जीती है उसको कैसे जीता जाए। चलिए बढ़ते आगे, लखनऊ से अगली खबर है जहां पर राज्य कर्मियों को योगी सरकार ने एक बड़ा तोहफा दिया है। राज्य कर्मियों का डीए सरकार की तरफ से बढ़ाने का आदेश दिया गया है। तो बड़ी खबर आपको बता दें, राज्य कर्मियों को योगी सरकार ने तोहफा दिया है। राज्य कर्मियों का डीए बढ़ाने का आदेश दिया गया। सीएम कार्यालय ने मंजूरी के लिए इसका प्रस्ताव मांगा है। वित्त विभाग प्रस्ताव को मुख्यमंत्री कार्यालय भेजेगा। राज्य कर्मियों का डीए में 11 फीसदी तक वृद्धि की जाएगी। यानी महंगाई को देखते हुए राज्य सरकार के जितने भी कर्मचारी हैं उनका जो महंगाई भत्ता है डीए, उसमें 11 फीसदी का इजाफा किया जाएगा। इसके लिए बाकायदा वित्त विभाग की तरफ से रिपोर्ट भी बनाई जा रही है कि आ, ये जो वृद्धि होगी इसके बाद राज्य कोष पर किस तरीके का भार पड़ेगा, कितना भार पड़ेगा, ये तमाम डाटा जो है वो एक प्रस्ताव बनाकर और सीएम कार्यालय को दिया जाएगा। उसके बाद इस पर सहमति हो जाएगी। मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से इसकी मंजूरी के लिए बाकायदा वित्त विभाग से प्रस्ताव मांगा गया है। राज्य कर्मियों को यह तोहफा महंगाई के मामले पर दिया गया है।
तो डीए महँगाई भत्ता होता है जो केंद्र सरकार के कर्मचारियों को का कुछ दिनों पहले बढ़ा था और अब राज्य सरकार भी इसको लेकर काम कर रही है। तो इसका एक मोटा मोटी आपको हम आंकड़ा बताते हैं, सरकारी खजाने पर चौसठ अरब रुपए का सालाना बोझ इससे पड़ेगा। कोरोना के कारण डेढ़ साल से इनका डीए रुका हुआ था। जनवरी से जुलाई 2020 और जनवरी 2021 का भी डीए सभी राज्य कर्मचारियों को दिया जाएगा। जुलाई महीने के वेतन के साथ डीए देने की तैयारी हो रही है। इससे 15 लाख जो राज्य के कर्मचारी हैं, राज्य कर्मी हैं, राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, उनको सीधे तौर पर फायदा मिलेगा। इसके अलावा जो 12 लाख पेंशनर्स हैं उनको भी इसका लाभ मिलेगा। डीए अभी 17 फीसदी है, ये बढ़कर 28 फीसदी हो जाएगा, यानी कि 11 परसेंट का ग्रोथ दिया जाएगा डीए में। इसके अलावा जो प्रतिनियुक्ति में है उनके परिवारों को भी एक पारिवारिक पेंशन दी जाएगी। कुल मिलाकर चौसठ अरब रुपए का सालाना बोझ इससे सरकारी खजाने पर पड़ने वाला है। चलिए बढ़ते आगे। लखनऊ से इस वक्त एक और बड़ी खबर है। माफिया मुख्तार अंसारी की बैरक में टीवी लगेगा। गैंगस्टर कोर्ट के विशेष जज ने मुख्तार अंसारी के निवेदन पर टीवी लगाने का आदेश दिया है। जेल मैनुअल के आधार पर यह टीवी मुख्तार अंसारी के लिए लगाया जाएगा। तो मुख्तार अंसारी की तरफ से यह निवेदन किया गया था, जिसके बाद यह आदेश दिया गया है। और आपको सीधे ले चलते इस वक्त केशव प्रसाद मौर्य कुछ हैं, सुनवाते हैं आपको।
दौरे पे वो प्रधानमंत्री से भी मिली, सोनिया गांधी से मिली, तमाम नेताओं से मिली। उन्होंने कहा कि मैं अकेला कुछ अकेली कुछ नहीं कर सकती, सबको साथ आना पड़ेगा और सब लोग साथ में होकर 2024 में पूरे देश भर में खेला होवे करेंगे।
देखिए, किसी को 2022 में उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री बनने के और किसी को 2024 में देश के प्रधानमंत्री बनने के मुंगेरी लाल के सपने दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वो सपने सच होने वाले नहीं है, क्योंकि देश और प्रदेश की जनता भारतीय जनता पार्टी के साथ है, मोदी जी के साथ है। और अगर जनता हमारे साथ रहेगी तो यह जो सपने देख रहे हैं अभी से, जो अपने अपने खेला होवे की बात कर रहे हैं, तो यह उनका मंसूबा पूरा होने वाला नहीं है। लेकिन कोई प्रधानमंत्री जी से मुख्यमंत्री मिलता है तो मिल सकता है, उनको मिलना चाहिए, उस पर मुझे कुछ कहना नहीं है। विपक्षी दल एकजुट होकर के लड़ते हैं, लड़ना चाहते हैं वो लड़ें। आज ही नहीं, लगातार 2014 से मैं देख रहा हूँ संपूर्ण विपक्ष भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, मोदी जी के खिलाफ लड़ाई लड़ने का काम किया है और आगे भी लड़े। हम लोग लड़ेंगे तब भी हम जीतेंगे।
जी सर, बीजेपी भी क्या आशीर्वाद यात्रा निकालने वाली है पूरे उत्तर प्रदेश में?
हम्म।
चूँकि जिस तरह से प्रबुद्ध सम्मेलन हो रहे हैं, चाहे वो सपा हो, बसपा हो, कांग्रेस हो, सब उस पर रणनीति बना रहे हैं, तो क्या आप भी?
नहीं, देखिए, सपा, बसपा, कांग्रेस तीनों जो भी रचना रचना है रच ले, लेकिन वो जनता से दूर है। हम जनता के पास हैं, हम जनता के दिल में हैं, क्योंकि जब जनता के सामने संकट आता है तब यह जनता के बीच में दिखाई नहीं देते। आज जनता इस बात को भली प्रकार प्रकार से देख रही है कि जैसे वर्षा आई तो वर्षा के समय कुछ मेढक टर्र टर्र बोलते हैं, तो ऐसे ही मैं मानता हूं कि विपक्ष के कुछ नेता चुनाव जब आएगा तो जाति जाति बोलेंगे, अन्य प्रकार के ऐसे विषय उठाएंगे जिनका प्रदेश की जनता से कोई लेना देना नहीं है और ना तो इनको प्रदेश की जनता के हित और अहित से कोई लेना देना।
केशव प्रसाद मौर्य हमला बोल रहे थे कांग्रेस और विपक्षी पार्टियों पर। चलिए एक बार फिर से रुख करते हैं मुख्तार अंसारी की खबर पर ही। मुख्तार अंसारी ने मांग की थी कि उनकी बैरक में टीवी लगाया जाए। इसके लिए गैंगस्टर कोर्ट के विशेष जज की अदालत में एक अर्जी लगाई गई थी और जज साहब ने भी कहा कि जेल मैनुअल के आधार पर मुख्तार अंसारी के बैरक पर टीवी लगाया जा सकता है। तो मुख्तार अंसारी अब देश दुनिया में क्या घटित हो रहा है उन तमाम चीजों की जानकारी रखेगा, क्योंकि मुख्तार अंसारी के बैरक में टीवी लगाने का आदेश जेल, जेल मैनुअल के आधार पर जज साहब ने दे दिया है। तो अब अगर आप बात करें तो अपनी बैरक में टीवी लगाने को लेकर मुख्तार अंसारी ने गुहार लगाई थी। गैंगस्टर कोर्ट में वर्चुअल पेशी के दौरान लिखित आवेदन पर यह गुहार थी। जेल मैनुअल और शासनादेश में अनुमति है कि योग्य हो तो टीवी लगाना सुनिश्चित कर सकते हैं। न्यायाधीश ने दोनों पक्षों के तर्कों को सुनने के बाद टीवी लगाने का आदेश दिया है। तो मुख्तार अंसारी के लिए एक बड़ी खबर यही है, राहत की बात यही है कि मुख्तार अंसारी को अब देश दुनिया में क्या कुछ घटित हो रहा है ये मुख्तार अंसारी जान पाएगा, क्योंकि मुख्तार अंसारी की तरफ से जो मांग की गई थी कोर्ट के समक्ष कि उनकी बैरक में टीवी लगाया जाए, अब उसका आदेश जज साहब ने दे दिया है कि मैनुअल के आधार पर टीवी लगाया जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं राकेश टिकैत की। राकेश टिकैत के लखनऊ वाले बयान पर बीजेपी की तरफ से पलटवार किया गया है। एक कार्टून जारी किया गया है और इस कार्टून के जरिए टिकैत पर निशाना साधा गया है। कार्टून में लखनऊ ना जाने की हिदायत दी गई है। राकेश टिकैत ने कहा था कि जिस तरीके से दिल्ली को हमने घेरा है, 15 अगस्त के दिन हम लखनऊ को भी घेरेंगे और लखनऊ के आने जाने वाले रास्ते को हम बंद करेंगे। और इसके लिए बाकायदा एक कार्टून जारी, जारी किया गया है और इस कार्टून के जरिए टिकैत पर निशाना साधा गया। उनको बताया गया है कि लखनऊ ना आए। देखिए ये वो भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश का ये आधिकारिक ट्विटर हैंडल है, जहां से ये फेसबुक है, जहां से ये शेयर किया गया है किसान आंदोलन। ये पूरा आप कार्टून देखिए, उत्तर प्रदेश है और किसान आंदोलन के तौर पर दिखाया गया है और कहा गया है कि लखनऊ ना आए, ये हिदायत भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सोशल मीडिया के जरिए राकेश टिकैत के उस बयान पर पलटवार करते हुए दिया गया है।
और चलिए आपको बताते हैं राकेश टिकैत ने क्या कहा था। राकेश टिकैत ने लखनऊ को लेकर एक बयान दिया था। इस बयान में राकेश टिकैत ने कहा था कि लखनऊ को दिल्ली बना देंगे, यानी कि जिस तरीके से दिल्ली को चारों तरफ से सील किया गया है, दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डर्स पर किसान आंदोलन कर रहे हैं, उसी तरीके से लखनऊ को भी सील करेंगे। लखनऊ को जोड़ने वाले जितने भी बॉर्डर्स हैं उन तमाम बॉर्डर्स पर किसान प्रदर्शन करेंगे, उस बॉर्डर को सील करेंगे। ये राकेश टिकैत का बयान था, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सोशल मीडिया के जरिए हमला बोला गया है, वो भी कार्टून जारी करके हमला बोला गया है। तो राकेश टिकैत के बयान पर अगर हम बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कार्टून लगाकर हमला बोला गया है। चलिए बढ़ते आगे, बात लखनऊ की करते हैं। जहां पर समाजवादी पार्टी के दफ्तर में ब्राह्मण सम्मेलन पर बैठक शुरू हो गई है। बलिया में होने वाले सम्मेलन को लेकर यह बैठक हो रही है। समाजवादी पार्टी के दफ्तर में ब्राह्मण सम्मेलन को लेकर बैठक शुरू हो गई है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव पार्टी दफ्तर में मौजूद हैं। मनोज पांडे, अभिषेक मिश्रा और माता प्रसाद पांडे इस बैठक में मौजूद हैं। तो बलिया से समाजवादी पार्टी ब्राह्मण सम्मेलन के जरिए अपने चुनावी तैयारियों का आगाज करेगी, धार देने की कोशिश करेगी और उस पर कैसे समाजवादी पार्टी आगे बढ़े इसको लेकर जो समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ ब्राह्मण नेता हैं उनके साथ इस वक्त अखिलेश यादव लखनऊ स्थित पार्टी कार्यालय में बैठक कर रहे हैं। अमेठी से सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के घर का आज शिलान्यास होगा। स्मृति ईरानी के सुपुत्र आज 12 बजे घर का भूमि पूजन करेंगे। गौरीगंज के मेदन मवई में स्मृति ईरानी का ये आवास है। जानकारी के मुताबिक केंद्रीय मंत्री ने 22 फरवरी को बारह लाख ग्यारह हजार रुपए में ये जमीन खरीदी थी। चुनाव के दौरान स्मृति ईरानी ने अमेठी में घर बनाकर रहने का वादा किया था, जो अब वो पूरा करने के लिए जा रही हैं। और ये देखिए उनके घर बनने की प्रक्रिया भूमि पूजन के साथ शुरू हो गई है।
ए भैया आप दोनों लोग जो बस सर तुरंत जा रहा है, तुरंत तुरंत सर तुरंत। सबको प्रणाम। ए भैया आप दोनों लोग जो हैं।
जिस तरह से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी व अमेठी सांसद स्मृति ईरानी ने अमेठी वासियों से चुनाव के पहले ही वादा किया था कि आपको अमेठी के सांसद के लिए दिल्ली नहीं जाना पड़ेगा, उसी क्रम में आज अमेठी सांसद स्मृति ईरानी के निवास के लिए भूमि पूजन होने के लिए भूमि पूजन हो रहा है, जिसमें कि उनके स्मृति ईरानी के पुत्र जौहर ईरानी मौके पे आ रहे हैं। फिलहाल अभी थोड़ी देर बाद ही वो यहाँ पहुँचेंगे। आइए पंडित जी बैठे हैं, हम इनसे बात करते हैं कि क्या प्रोग्राम है आज। गुरु जी, क्या हो रहा है आज यहाँ?
देखिए, यहाँ पर सबसे पहले यह है कि पंचांग पीठ सभी देवताओं का आवाहन पूजन होगा और इसके बाद मुख्य रूप से जो आज का विषय है ये शिलान्यास, इनका घर का जो है शुभारंभ, तो उसमें भगवान वास्तु पुरुष का पूजन होगा। उनके जैसा कि आपने खुद बताया, उनके पुत्र आ रहे हैं और साथ में सब उनके स्वजन जो भी होंगे, तो विधि विधान से सभी आचार्यों के माध्यम से उनके आचारत्व में पूजन होगा और इसके बाद फिर इसका कार्यक्रम का संपूर्ण किया जाएगा इसको।
तो ये थे पंडित जी जो कि केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के निवास के का शिलान्यास होगा, आज यहाँ भूमि पूजन करवा रहे हैं। इनका साफ तौर पे कहना है कि अभी थोड़ी देर बाद ही स्मृति ईरानी के सुपुत्र जौहर ईरानी यहाँ आएंगे और भूमि पूजन कर, करके जो है यहाँ उनके निवास का शिलान्यास होगा और उनका आवास बनेगा, जिससे कि अमेठी के लोगों को अपने सांसद को ढूंढने दिल्ली ना जाना पड़े और अमेठी में ही उनसे मुलाकात हो सके। Hansraj Singh, News1India, Amethi.
Hapur के ग्राम पंचायत नानाई की जनता ने बीजेपी विधायक कमल मलिक का जमकर विरोध किया और जम खरी खोटी सुनाई। ग्रामीणों का आरोप है विधायक बनने के चार साल के बाद कमल मलिक जनसभा को संबोधित करने गांव पहुंचे, जिसका ग्रामीणों ने विरोध किया और सभा छोड़कर चले गए। विधायक कमल मलिक को खरी खोटी सुनाने वाला का वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही।